नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। तो कैसे हैं आप सभी लोग? उम्मीद कर रहा हूं अभी जो पेपर एडीजे का हुआ है, ADJ 2021 का जो पेपर हुआ है, उसमें आपने बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया है। तो उम्मीद के ऊपर तो दुनिया ही कायम है। और एडीजे का जो इस बार पेपर हुआ है उसके अंदर जीके का जो पोर्शन पूछा गया था उसी का सॉल्यूशन लेकर मैं मोहम्मद आसिफ आप सभी के मध्य उपस्थित हूं और आप सभी का हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, देश के भावी न्यायाधीशों, न्यायमूर्तियों, आप सभी को मैं बता दूं कि इस बार जो जीके का पैटर्न पूछा गया है वो काफ़ी इजी इजी क्वेश्चंस पूछे गए थे। बिल्कुल मतलब बेस में से सवाल पूछे गए हैं, टू द पॉइंट क्वेश्चंस पूछे गए थे। मतलब बिल्कुल स्टेटिक जीके वाले जो प्रश्न उठाकर ADJ 2021 के अंदर जो है जो 20 से 25 20 सवाल पूछे गए हैं वो बिल्कुल बेस वाले क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो उम्मीद कर रहा हूँ कि उसके अंदर आपको किसी भी प्रकार की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ा होगा और आपने अच्छे से उसका आंसर दिया होगा। तो वही मैं उम्मीद कर रहा हूँ। एक बार जो भी व्यूअर्स हैं उनसे मेरी गुजारिश है कि इस वीडियो को एक बार आप शेयर ज़रूर कर दीजिए ताकि आपके जो विद्यार्थी, आपके जो साथी विद्यार्थी है उनके तक भी ये बात पहुंच जाए और वो भी इस वीडियो का लुत्फ ले सके, अच्छे अंदाज में देख सके कि उन्होंने जो जो प्रश्न का उत्तर दिया है उसके उत्तर क्या रहेंगे और किस प्रकार से वो सारे उत्तर रहेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। इस बार का जो ADJ 2021 का पेपर हुआ है उसके जीके के पोर्शन को हम यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं। एक एक सब जो है प्रश्न को देखेंगे और उनके उत्तर क्या क्या रहे हैं वो उसके ऊपर बातचीत करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के उच्चतम न्यायालय, देखिए हमने एक्सपेक्ट किया था कि भारतीय उच्च न्यायालय से संबंधित प्रश्नों के ऊपर जो है वो सवाल पूछे जाएंगे। ठीक है, भारतीय उच्च न्यायालय से संबंधित प्रश्नों के ऊपर सवाल पूछे जाएंगे, लेकिन यहाँ पर अमेरिका का अमेरिका का यूएसए के उच्चतम न्यायालय के अंदर जो नियुक्त न्यायाधीश का कार्यकाल पूछ लिया गया। तो देखिए यहाँ पर पूछा गया है यूएसए का। तो देखिए आपसे भी मैं यहाँ पर अपेक्षा करता हूं कि आ, supreme court के मुख्य आ, supreme court के न्यायाधीश की आयु कितनी रहती है, तो वो उसके लिए तो पूर्ण रूप से भारतीय संविधान के अंदर हमें बताया गया है, उपबंधित किया गया है कि supreme court के, भारतीय supreme court के न्यायाधीश की आयु क्या रहेगी। ठीक उसी प्रकार से यूएसए के अंदर जो जज होता है, यूएसए के अंदर जो न्यायाधीश होता है, यूएसए का जो न्यायाधीश होता है वो नियुक्त होने के पश्चात, नियुक्त होने के पश्चात जब तक उसका जीवन है, नियुक्त होने के पश्चात जब तक उसका जीवन है तब तक वह क्या करेगा, वह उस पद पर बना रहेगा। मतलब 75 वर्ष की आयु तक नहीं, कोई भी यहाँ पर आयु सीमा नहीं दी गई है। वह न्यायाधीश अपने जीवन तक, न्यायाधीश जो है अपने जीवन तक, अपने जीवन पर्यंत न्यायाधीश पद पर रहता है। न्यायाधीश जो है वह जीवन पर्यंत ही किस पद पर रहता है? न्यायाधीश पद पर रहता है। ओके ना, पद पर रहता है। तो यहाँ पर जब है सही उत्तर कौन सा होगा? फोर, जो यहाँ पर ऑप्शन है, फोर्थ ऑप्शन है, वो सही हो जाएगा। उसके जीवित रहने तक, उसके जीवित रहने तक जो है क्या किया जाएगा? उसके जीवित रहने तक उसको न्यायाधीश पद पर रखा जाएगा। कंप्यूटर में प्रयुक्त होने वाले इंटीग्रेटेड सर्किट चिप्स जो आते हैं, ठीक है, आईसी, इनको हम क्या बोलते हैं? आईसी बोलते हैं। इंटीग्रेटेड सर्किट एकीकृत परिपथ, शुद्ध हिंदी के अंदर इसे क्या कहा जाएगा? एकीकृत परिपथ, एकीकृत परिपथ। तो देखिएगा इंटीग्रेटेड सर्किट एकीकृत परिपथ जो होता है, ठीक है, वो किस धातु का बना होता है, उसके ऊपर जो चिप लगी होती है वह किस धातु की बनी होती है। तो बिल्कुल मैं आपसे भी अपेक्षित कर रहा हूं, हालांकि विद्यार्थी यहाँ पर कम लाइव जुटे हैं, तो क्योंकि सबने तो पेपर दे दिया है, तो अब उन्हें आवश्यकता नहीं है कि हमने जो पेपर दिया है उसका आंसर क्या होगा जानने की आवश्यकता नहीं होगी, ठीक है। तो हाँ बिल्कुल, हाँ सभी का स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। हाँ तो आप भी उत्तर दे सकते हैं, आप भी उत्तर दे सकते हैं, आप भी बता सकते हैं कि आपने इसका उत्तर क्या लगाया है, आपने इसका उत्तर क्या लगाया। तो देखिए एकीकृत परिपथ के ऊपर जो सिलिकॉन धातु का उपयोग किया जाता है, किसका उपयोग किया जाता है? सिलिकॉन धातु का उपयोग किया जाता है, एस आई। क्यों किया जाता है? अब देखो हर चीज के पीछे कोई ना कोई रीजन तो रहता ही है ना, हर कोई चीज के पीछे रीजन रहता ही है। सिलिकॉन धातु जो होती है यह सेमीकंडक्टर है। ये कैसी है? विद्युत की सेमीकंडक्टर धातु है, सेमीकंडक्टर धातु है यानी अर्धचालक धातु है। कैसी धातु है? अर्धचालक धातु है, ठीक है। और विशेष परिस्थितियों के अंदर, विशेष परिस्थितियों के अंदर विशेष रूप से ही ये क्या करती है, विशेष रूप से ही यह अपना गुणधर्म दर्शाती है, विशेष रूप से ही गुणधर्म दर्शाती है। इसीलिए सिलिकॉन का उपयोग जो है कहाँ किया जाता है? इंटीग्रेटेड सर्किट के अंदर किया जाता है। देखिए जब हम कंप्यूटर की जनरेशन्स पढ़ते हैं तो शुरुआती जनरेशन के अंदर वैक्यूम ट्यूब्स का उपयोग किया जाता था, वैक्यूम ट्यूब का उपयोग किया जाता था जो शीघ्र ही गर्म हो जाती थी। इसीलिए आपने देखा होगा, we all are belongs to nineties, nineties के बच्चे हैं यहाँ पर काफी। नाइन्टीज के समय में जब कंप्यूटर नए नए आए थे तो एसी के कमरों में रखा जाता था, एसी रूम में रखा जाता था। मुझे खुद को अच्छे से याद है जब पहली बार कंप्यूटर सीखने के लिए गया था तो चप्पल को तो आ, कम से कम आधा किलोमीटर पहले खुलवा दिया गया, फिर हम अंदर गए, ठीक है, एसी के चिल्ड एकदम रूम्स थे, वहां पर हमने पहली बार कंप्यूटर चलाया था। उस वक्त वैक्यूम ट्यूब हुआ करते थे।
वैक्यूम ट्यूब हुआ करते थे जो शीघ्र ही गर्म हो जाया करते थे, तो उसके लिए उसका वैसा वातावरण दिया जाता था। लेकिन आज जब हम देखते हैं तो रोड के ऊपर कंप्यूटर रखे गए, रोड के ऊपर भी कंप्यूटर रखे जा सकते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि इंटीग्रेटेड सर्किट आ गया। अब सिलिकॉन धातु जो है वो विशेष परिस्थितियों के अनुसार क्या कर लेती है, अपने आप को चालक अर्धचालक के अंदर कन्वर्ट कर लेती है। इसीलिए जो है यहाँ पर कौन सा पदार्थ आ जाएगा, सिलिकॉन आ जाएगा। तो जिसने भी दो नंबर उत्तर दिया था उसका उत्तर सही है। अगला प्रश्न है, राजस्थान उच्च न्यायालय की मुख्य पीठ कहां पर स्थित है? बताइए। राजस्थान उच्च न्यायालय, Rajasthan high court, Rajasthan high court की मुख्य पीठ कहां पर स्थित है? तो Rajasthan high court, Rajasthan high court की मुख्य पीठ कहां पर है? तो देखिए, राजस्थान high court की स्थापना जो हुई थी वो 1949 के अंदर जयपुर में हुई थी। कहां पर हुई थी? जयपुर के अंदर हुई थी। परंतु यहां पर जब हम बात कर रहे हैं, ठीक है, यहां पर जब हम बात कर रहे हैं, इसे सत्यनारायण राव समिति की रिपोर्ट के आधार पर 1958 के अंदर कहां पर स्थानांतरित कर दिया गया? जोधपुर में स्थानांतरित कर दिया गया। तो मुख्य पीठ जो है वो कहां पर हो जाएगी? जोधपुर के अंदर हो जाएगी। और खंडपीठ अगर आपको पूछा जाए तो खंडपीठ इसकी कहां पर है? 1977 में खंडपीठ स्थापित की गई थी जयपुर के अंदर, ठीक है। तो जयपुर के अंदर तो खंडपीठ है और जो है जोधपुर के अंदर मुख्य पीठ हो जाएगी, ठीक है, ओके। देखिए एक डाउट यहाँ पे पूछा जा रहा है, पिछले प्रश्न से आधारित है कि सर ये बल्ब के अंदर भी उपयोग होता है क्या सिलिकॉन? तो नहीं, देखिए बल्ब जिसकी जिसका आविष्कार थॉमस अल्वा एडिसन के द्वारा किया गया था, बल्ब के अंदर जो तंतु लगा होता है वो टंगस्टन का लगा होता है, ठीक है, वो टंगस्टन का लगा होता है क्योंकि टंगस्टन का गलनांक जो होता है वो उच्च होता है, ठीक है, तो वहां पर बल्ब के अंदर टंगस्टन का उपयोग किया जाता है, ठीक है ना। अच्छा, बी एल एल बी के लिए पूछ रहा है, अरे भाई सॉरी, ठीक है, अच्छा ये बी एल एल बी के लिए पूछ रहे हो आप, तो मैं आपको बता दूं आयुष सिंह जी, बी एल एल बी नहीं, जो अभी पेपर हुआ था, अभी एडीजे का जो पेपर हुआ था उसी को मैं सॉल्व करवाने के लिए आप लोगों के बीच में आया हूं, तो आप भी इसका उत्तर देते रहिए, ठीक है। निम्न में से कौन सा देश राज्यों के एक अनौपचारिक समूह ब्रिक्स, कौन सा समूह है? ब्रिक्स, ब्रिक्स का सदस्य नहीं है। तो देखिए ब्रिक्स का सदस्य नहीं है।
विश्व के अंदर उभरती हुई अर्थव्यवस्था वाले जो देश है, उभरती हुई अर्थव्यवस्थाओं वाले देशों ने मिलकर एक आपस के अंदर आपस के अंदर सहायता संगठन बना रखा है, जिसको हम वर्तमान में ब्रिक्स के नाम से जान रहे हैं। देखिए, ब्रिक पहले ब्रिक था, जून 2006 के अंदर इसका नाम ब्रिक था, ठीक है, ब्रिक था। और इसके अंदर जब है नाम में ही बी से ब्राजील, आर से रशिया, आई से इंडिया और सी से चाइना, ठीक है। तो शुरुआत के अंदर ये क्या था? ब्रिक था, ठीक है ना, ब्रिक था। लेकिन यहां पर जब हम देखें 2010 के अंदर घोषणा हुई कि साउथ अफ्रीका को भी इसमें मिलाया जाए, और साउथ अफ्रीका इसमें मिला कब? 2011 के अंदर साउथ अफ्रीका आधिकारिक रूप से जो है वो ब्रिक्स के अंदर सम्मिल-, सम्मिलित हो गया। यानी जब हम यहां पर देख रहे हैं 2006 में तो ये ब्रिक था, ब्रिक्स कब हुआ? ब्रिक्स ये हुआ था साउथ अफ्रीका के आ जाने से, ठीक है, ब्रिक्स हुआ है साउथ अफ्रीका के आ जाने से। और वो साउथ अफ्रीका की घोषणा कब हुई थी? 2010 के अंदर हुई थी, और जो है 2011 के अंदर साउथ अफ्रीका आ गया था, ठीक है। तो रशिया, चाइना और ब्राजील तो है, लेकिन श्रीलंका इसमें मौजूद नहीं है। ब्रिक्स समूह के अंदर श्रीलंका मौजूद नहीं है। एस से जो तात्पर्य निकलकर आ रहा है वो साउथ अफ्रीका निकलकर आ रहा है। इज दैट क्लियर ना? ओके, ठीक है। एडीजे में कब जीके कब से ऐड किया है, तो मैं आपको बता दूं, अभी जो पेपर आया है ना, अभी जो एडीजे का पेपर हुआ है, हाल ही रिसेंटली जो एडीजे का पेपर हुआ है, उसके अंदर से ही ये सवाल आए हैं। बिल्कुल हमारे पास पेपर आया है, उसी में ये जीके के सवाल पूछे गए हैं। एडीजे के अंदर ही ये जीके के सवाल पूछे गए, वही आपके बीच में लेकर आया हूं। मैंने एक भी सवाल अपने मन से नहीं बनाया है। आ जाइए आगे चले। देखिए, वर्तमान में भारत के महान्यायवादी कौन होता है? तो महान्यायवादी कौन है? महान्यायवादी भारत का सबसे बड़ा विधिक अधिकारी, भारत का सबसे बड़ा विधिक अधिकारी, सबसे बड़ा विधिक अधिकारी कौन होगा? महान्यायवादी, भारत का सबसे बड़ा विधिक अधिकारी, ठीक है। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 76 महान्यायवादी के बारे में उपबंधित करता है, ठीक है। और जब हम यहां पर देख रहे हैं तो अनुच्छेद छिहत्तर के तहत रा, राष्ट्रपति जो होता है, अनुच्छेद छिहत्तर के तहत राष्ट्रपति महान्यायवादी की नियुक्ति करता है और महान्यायवादी राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत ही अपना पद ग्रहण करता है। और वर्तमान में श्री के के वेणुगोपाल जी, वर्तमान में कौन है? के के वेणुगोपाल जी जो है वो भारत के अटॉर्नी जनरल है, अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया है। ठीक है, देखिए न्याय व्यवस्था के अंदर भारत सरकार के खिलाफ कोई भी अगर वाद दायर किया जाता है तो भारत सरकार की पैरवी करने का कार्य अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया के द्वारा किया जाता है। तो वर्तमान में अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया है K K Venugopal. To the point question पूछा गया था और बिल्कुल टू द पॉइंट ही हमको उत्तर दिया देना होगा। ठीक है, ओके, हाँ ठीक है, ए आगे चलते हैं। भारत तथा न्यूजीलैंड के मध्य आईसीसी वर्ल्ड चैंपियनशिप 2021 का फाइनल मैच कहां पर खेला गया था? तो देखिए 18 जून 2021 से, कब से कब तक? 18 जून 2021 से 23 जून 2021 के मध्य यह मैच खेला गया था। टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल खेला गया था, टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल खेला गया था। ठीक है, कहा? लॉर्ड्स, लॉर्ड्स के मैदान पर खेला गया था इंग्लैंड में। कहां पर खेला गया था? लॉर्ड्स। लॉर्ड्स का मैदान जिसे क्रिकेट का मक्का भी कहा जाता है, लॉर्ड्स का मैदान जिसे क्या कहा जाता है? क्रिकेट का मक्का भी कहा जाता है। ठीक है ना। तो यहां पर जब हम देखेंगे तो लॉर्ड्स के अंदर खेला गया था, ठीक है, इंग्लैंड में खेला गया था। ओके, तो बिल्कुल यहां पर जो है हो जाएगा क्या? हाँ बिल्कुल, हाँ बिल्कुल, मैं कमेंट बॉक्स की तरफ देख रहा हूं। हाल ही में इजराइल का प्रधानमंत्री जो है वो किसे नियुक्त किया गया? हाल ही के अंदर इजराइल का प्रधानमंत्री किसे निर्वाचित किया गया? बिल्कुल अभी 2021 के अंदर कुछ ही दिनों पहले इजराइल, इजराइल जो जॉर्डन के पास में जो देश इजराइल है, जेरूसलम, जेरूसलम इजराइल अपनी राजधानी जेरूसलम को बता रहा है, लेकिन अभी तक तेल अवीव इसकी राजधानी रह रही है। तो इसको लेकर काफी सारी बात चलती रहती है। अभी सुर्खियों के अंदर गाजा पट्टी रही थी, इजराइल और फिलिस्तीन का संघर्ष रहा था, इसीलिए जो है यहाँ पर सवाल पूछा आ, जो है इजराइल से संबंधित पूछा गया। तो देखिए, पहले तो Shri Benjamin Netanyahu, mister Benjamin Netanyahu जो थे वो इजराइल के प्रधानमंत्री थे, लेकिन अभी हाल ही के अंदर श्री नफ्ताली बेनेट, किसको? नफ्ताली बेनेट को जो है क्या किया गया, नफ्ताली बेनेट को क्या किया गया है, इजराइल का नया प्रधानमंत्री चुना गया है। Is that clear? Okay, एक छोटी सी यहां पर मिस्टेक हुई, लॉर्ड्स में नहीं साउथ पटन्स में खेला गया था, ठीक है ना, लॉर्ड्स में नहीं खेला गया था। इसका उत्तर तो इंग्लैंड ही है, ठीक है, लॉर्ड्स नहीं साउथ पटन में खेला गया था, ओके ना, तो लॉर्ड्स नहीं होगा, इसलिए मैं यहां पर अपनी गलती को स्वीकार कर रहा हूं। इंग्लैंड यहां पर बिल्कुल आपका उत्तर सही है। और इसके अंदर वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप जीती थी न्यूजीलैंड ने। किसने जीती थी? न्यूजीलैंड ने। केन विलियमसन उसके क्या थे? कप्तान थे। तो इस 112 नंबर का जो उत्तर होगा वो क्या हुआ हो जाएगा? नफ्ताली बेनेट। क्या हो जाएगा? नफ्ताली बेनेट हो जाएगा। खरदुंगला एक उच्चतम वाहन योग्य दर्रा है। खरदुंगला जो है वो एक उच्चतम वाहन योग्य दर्रा है, यानी वहां से वाहन ले जाया जा सकता है खरदुंगला। और वहीं पर एक रोड है, खारदुंगला रोड। कौन सी रोड है? खरदुंगला रोड है। खरदुंगला रोड है जो भारत को चीन से जोड़ती है। ये खारदुंगला रोड किसको किससे जोड़ती है? भारत को चीन से जोड़ती है। भारत को चीन से जोड़ती है। भारत को किससे जोड़ा जाता है? भारत को चीन से जोड़ा जाता है, ठीक है। अब देखिएगा ये जो खरदुंगला रोड है, खरदुंगला रोड है वो कहां पर स्थित है? लद्दाख में, अरुणाचल प्रदेश, सिक्किम या हिमाचल। तो ये कहां पर स्थित है? लद्दाख के अंदर स्थित है, ठीक है। अभी आज आप सभी को पता है 27 जुलाई, अभी जो है 27 जुलाई है, अट्ठाईस जुलाई आज आई थिंक 28 जुलाई है ना, ठीक है। 26 जुलाई को आप सभी को पता होगा हमने करगिल विजय दिवस मनाया, करगिल विजय दिवस मनाया। और करगिल के अंदर भी जो इस खरदुंगला रोड का बहुत ही बड़ा महत्वपूर्ण जो है एक स्थान रहा था। एग्जैक्टली क्या किया गया कि पाकिस्तानी घुसपैठियों ने 1999 के अंदर क्या किया, टाइगर हिल पर कब्जा कर लिया। जिसका टाइगर हिल के ऊपर कब्जा रहता है, खरदुंगला रोड वही ब्लॉक करे रखता है, खरदुंगला रोड वही ब्लॉक करे रखता है, ठीक है। और भारतीय सेना ने भारतीय सेना ने ऑपरेशन विजय चलाकर कैप्टन विक्रम बत्रा के नेतृत्व में ऑपरेशन विजय चलाया गया और टाइगर हिल की पॉइंट five one four zero point five one four zero को क्या किया गया था? जीत लिया गया था, ठीक है, और भारत के अंदर विजय दिवस मनाया गया था। तो ये कहां पर है? लद्दाख के अंदर है। तो करगिल विजय दिवस अभी हाल ही में था, तो उसको उसके आसपास का भी सवाल यहां पर एक पूछ लिया गया है, ठीक है ना। दर्रा, अब देखिए एक दर्रे को भी लेकर वो सवाल आता है कि दर्रा क्या होता है? दो पर्वतीय क्षेत्रों को जोड़ने वाला, दो पर्वतीय क्षेत्र को जोड़ने वाला दुर्गम रास्ता जो होता है वो दर्रा कहलाता है। राजस्थान का राज्य पक्षी कौन सा है? राजस्थान का राज्य पक्षी कौन सा है, यह सवाल पूछा गया। गौरैया, गोडावन, कोयल या मोर? तो देखिएगा राजस्थान का राज्य पक्षी 1981 के अंदर जो है गोडावण को घोषित किया गया है। तो राजस्थान का राज्य पक्षी कौन सा हो जाएगा? The state bird of the Rajasthan is godown, ठीक है, क्रिस्टोसस नाइग्रीसेप्स, ठीक है। तो यहां पर जब हम देख रहे हैं सही कौन सा हो जाएगा? गोडावण। राज्य पशु अगर पूछ लिया जाता तो वन श्रेणी के अंदर तो कौन सा हो जाएगा? चिंकारा, और पालतू श्रेणी के अंदर हो जाएगा राज्य पशु ऊंट हो जाएगा। सही उत्तर यहां पर कौन सा हो जाएगा? गोडावण। ओके ना, हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल। आगे चलें जल्दी से। एक पुस्तक है neither roses nor thorn, neither roses nor thorn के लेखक उच्चतम न्यायालय के कौन से पूर्व न्यायाधीश है? किस उच्चतम न्यायालय के, किस चीफ जस्ट सॉरी उच्चतम न्यायालय के पूर्व न्यायाधीश ने जो है एक पुस्तक लिखी है जिसका नाम है नाइदर रोजेज नॉर थॉर्न? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हम्म, हाँ गोंडावन हो गया है। आगे आ जाइए, न्यायमूर्ति एच आर खन्ना, के के मैथ्यू, न्यायमूर्ति M H Kania, Hiralal, M H M H Kania है, एम एच कानिया साहब है। ये पहले न्यायाधीश नहीं थे, ये उनके सुपुत्र थे, ठीक है। न्यायमूर्ति पी एन सिंघल, तो बिल्कुल देखिए यहाँ पर आयुष सिंह जी उत्तर दे रहे हैं, लगातार इनके उत्तर आ रहे हैं और सही उत्तर आ रहे हैं। सबसे बड़ी बात है सही उत्तर आ रहे हैं। और ये पुस्तक बिल्कुल टू द पॉइंट क्वेश्चन पूछा गया, और ये पुस्तक जो लिखी गई वो एक जबलपुर केस के ऊपर आधारित, इसके अंदर काफी सारे चीजों को लिया भी गया था, ठीक है। और ये किसके द्वारा लिखी गई? एच आर खन्ना के द्वारा ही लिखी गई थी।
अंडमान निकोबार द्वीप समूह पर प्रादेशिक क्षेत्राधिकार कौन से उच्च न्यायालय का है? अंडमान निकोबार द्वीप समूहों पर प्रादेशिक क्षेत्राधिकार कौन से उच्च न्यायालय का है? तो देखिए, भारत की जब हम समुद्री स्थिति जब देखते हैं तो भारत के पश्चिमी दिशा के अंदर तो अरब सागर है, जो है हिंद महासागर का ही हिस्सा, ठीक है, और पूर्वी तरफ जो है वो है बंगाल की खाड़ी, ठीक है, बंगाल की खाड़ी। और अरब सागर के अंदर तो है लक्षद्वीप, और इस यहाँ जब हम देख रहे हैं तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। कौन सा है? अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। और अंडमान निकोबार द्वीप समूह का प्रादेशिक क्षेत्राधिकार जो दिया गया है, ठीक है, टेरिटोरियल ज्यूरिसडिक्शन जो दिया गया है वो किसे दिया गया है? केरल उच्च न्यायालय को, मद्रास उच्च न्यायालय को, कलकत्ता उच्च न्यायालय को या कर्नाटक उच्च न्यायालय को? तो बिल्कुल हाँ, एक बच्चे तो पूछ रहे हैं कि एडीजे क्या होता है। हाँ हाँ बिल्कुल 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 बिल्कुल, अरे भाई साहब पोस्ट होती है एडीजे की। इतना छोटा सवाल आपको बताऊं क्या, एडीजे का जो पेपर हुआ है अभी, हम्म तो देखिएगा यहां पर जब हम देख रहे हैं अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह पर प्रादेशिक क्षेत्राधिकार जो है वह कलकत्ता उच्च न्यायालय का है, ठीक है, कलकत्ता उच्च न्यायालय का हो जाएगा, ठीक है ना। तो यहां पर जब हम देख रहे हैं कलकत्ता उच्च न्यायालय हो जाएगा। पाकिस्तान और अफगानिस्तान को अलग करने वाली सीमा रेखा को क्या नाम दिया गया है? पाकिस्तान और अफगानिस्तान को अलग करने वाली सीमा रेखा को क्या नाम दिया गया है? हाँ बिल्कुल, हाँ जल्दी बताएं। देखिए पाकिस्तान और अफगानिस्तान को कौन अलग कर रहा है? रेड क्लिफ रेखा, रेड क्लिफ रेखा भारत व पाकिस्तान के मध्य है। रेड क्लिफ रेखा भारत व पाकिस्तान के मध्य है, ठीक है। डूरंड रेखा, ठीक है, डूरंड रेखा कहा गया है। क्या कहा गया है? इसे कहा गया है डूरंड रेखा कहा गया है। पहले जब हम बात कर रहे थे तो आ, पहले ये रेखा जो थी भारत और अफगानिस्तान के बीच में थी। भारत और अफगानिस्तान के बीच में अठारह सौ तिरानवे के अंदर ये लाइन आई थी, ठीक है। लेकिन जब देश आजाद हुआ तो भारत और पाकिस्तान, सॉरी अफगानिस्तान और पाकिस्तान के मध्य आ गई। कुल लंबाई जो इसकी देखी जा रही है डूरंड रेखा की कुल लंबाई जो देखी जा रही है, कुल लंबाई हो जाएगी 2640 किलोमीटर। कितनी हो जाएगी? 2640 किलोमीटर हो जाएगी इसकी कुल लंबाई। हालांकि बताया यह भी जाता है, जब हम ज्योग्राफी पढ़ते हैं तो बताया जाता है कि भारत और अफगानिस्तान के मध्य 106 किलोमीटर ड्यूरंड रेखा का 106 किलोमीटर देखने को मिल रहा है, लेकिन शुद्ध रूप से जो वह 106 किलोमीटर है वो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर और अफगानिस्तान के बीच में। तो डूरंड रेखा तो जो है सीधी सीधी किस किस के बीच में हो जाएगी? अफगानिस्तान और पाकिस्तान के बीच में हो जाएगी। मैकमोहन रेखा, मैकमोहन रेखा जो है वह भारत और चीन के बीच में है। मैकमोहन रेखा किस किस के बीच में है? भारत और चीन के मध्य जो 3488 किलोमीटर है वह मैन मैकमोहन रेखा हो जाएगी। तो सही उत्तर यहां पर कौन सा है? डूरंड। भारत के राष्ट्रपति के रूप में कौन कार्य करता है? भारत के राष्ट्रपति के रूप में कौन कार्य करता है जब ना तो राष्ट्रपति हो ना ही उपराष्ट्रपति उपलब्ध हो? देखो स्थिति कैसी हो गई है कि ना तो राष्ट्रपति है और ना ही उपराष्ट्रपति, तब कौन कार्य करेगा? और क्या ऐसा कभी भारत में हुआ है? बिल्कुल ऐसा हुआ है। देखना, गौर करना, ये बात है 1969 की, ये बात है 1969 की। उस वक्त भारत के राष्ट्रपति थे जाकिर हुसैन साहब और भारत के उपराष्ट्रपति जो थे वो कौन थे? भारत के उपराष्ट्रपति जो थे वो थे वीवी गिरी साहब। अब हुआ यूं कि जाकिर हुसैन साहब पद पर रहते हुए उनका निधन हो गया। जाकिर हुसैन साहब का पद पर रहते हुए निधन हो गया, यानी राष्ट्रपति पद पर नहीं है। जैसे ही निधन हुआ तब उपराष्ट्रपति कहां चले गए? राष्ट्रपति के पद पर चले गए। उपराष्ट्रपति जो है वो राष्ट्रपति के पद पर चले गए ना, परंतु नए राष्ट्रपति के चुनाव के लिए वीवी गिरी जो थे वो नए राष्ट्रपति चुनाव में खड़े हो, खड़ा होना चाहते थे, इसीलिए वीवी गिरी ने उपराष्ट्रपति पद से भी इस्तीफा दे दिया। उपराष्ट्रपति से जो है उन्होंने क्या कर दिया था? इस्तीफा दे दिया। यानी भारत के अंदर 1969 के अंदर ऐसी स्थिति उत्पन्न हो गई कि ना तो राष्ट्रपति उपस्थित थे और ना ही उपराष्ट्रपति। राष्ट्रपति की मृत्यु हो चुकी थी और उपराष्ट्रपति ने इस्तीफा दे दिया। तो अब क्या करेंगे भैया? अब क्या करेंगे भैया? तो अब क्या होगा, जो supreme court का मुख्य न्यायाधीश होगा, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो होगा, वो पद पर जाएगा राष्ट्रपति के। भारत के मुख्य न्यायाधीश को भेजा जाएगा राष्ट्रपति के पद पर। और उस वक्त चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया जो थे वो थे मोहम्मद हिदायतुल्लाह। कौन थे? मोहम्मद हिदायतुल्लाह जो थे वो सीधा कहां पर चले गए?
ठीक है, यहां पर जब वो सीधा का सीधा कहां पर चले गए, प्रेसिडेंट की पोस्ट पर, कार्यकारी राष्ट्रपति, कार्यवाहक, सॉरी, कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में उन्होंने पद ग्रहण किया। राष्ट्रपति चुनाव हुए, वीवी गिरी द्वितीय राउंड की मतगणना के अंदर जीत कर आए, ठीक है, और उन्हें क्या कर दिया, वीवी गिरी को जो है राष्ट्रपति बना दिया गया। और उसके बाद मोहम्मद हिदायतुल्लाह को पूरा का पूरा उन्नीस सौ उनासी से लेकर उन्नीस सौ चौरासी तक उपराष्ट्रपति का पूरा टेन्योर दिया गया था। इसीलिए कहा जाता है कि मोहम्मद हिदायतुल्लाह एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने राष्ट्रपति के रूप में भी कार्य किया, जिन्होंने उपराष्ट्रपति के रूप में भी कार्य किया और सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में भी मोहम्मद हिदायतुल्लाह ने कार्य किया था। तो यहां पर भी सही उत्तर कौन सा हो जाएगा, भारत के मुख्य न्यायाधीश। और ये पूरा का पूरा एग्जाम्पल भारतीय राजनीति के अंदर घटा है, इसीलिए मैंने पूरा एग्जाम्पल आपको बता दिया। एग्जाम्पल याद रहेगा तब तो उत्तर हमारे सामने बिल्कुल जो है देखते ही हम उसको क्या कर देंगे, सही उत्तर दे देंगे। ओके ना। हाँ, आगे चलते हैं। स्वतंत्र भारत के अंदर, स्वतंत्र भारत के अंदर राष्ट्रमंडल खेलों में पहला स्वर्ण पदक विजेता, राष्ट्रमंडल खेलों के अंदर पहला स्वर्ण पदक विजेता कौन था? हाँ बिल्कुल, जल्दी उत्तर दीजिए इसका, है ना। पहला स्वर्ण पदक विजेता, देखिए अक्सर जो कई कई बार सवाल पूछे जाते हैं ना, वो तो वो करंट अफेयर को रिलेट करते हुए पूछे जाते हैं। जैसे मैंने अभी बताया कि लद्दाख वाला सवाल आया तो करंट के अंदर कारगिल विजय दिवस था, ठीक है, तो उससे संबंधित सवाल पूछ लिया। अभी हाल ही के अंदर हम जब देख रहे हैं तो मिल्खा सिंह जी, फ्लाइंग सिख मिल्खा सिंह जी की मृत्यु हुई है। फ्लाइंग सिख मिल्खा सिंह जी का निधन हुआ है, ठीक है, और उन्हीं से जुड़ा हुआ सवाल पूछ लिया गया। मिल्खा सिंह जी जो थे वो पहले भारतीय थे जिन्होंने राष्ट्रमंडल खेलों में स्वर्ण पदक जीता था। कब जीता था? 1958 में जीता था। कार्डिफ कॉमनवेल्थ गेम जो हुए थे, कार्डिफ कॉमनवेल्थ गेम जो हुए थे उसमें आपने मिल्खा सिंह जी के ऊपर एक मूवी भी देखी होगी जिसके अंदर जिस प्रकार से बताया गया था कि उस वक्त एशिया का सबसे बेहतरीन धावक जो था वो था पाकिस्तान का अब्दुल खालिक। अब्दुल खालिक को पराजित करके इन्होंने 200 मीटर, 200 और 400 मीटर रेस के अंदर इन्होंने क्या किया था, 200 मीटर और 400 मीटर रेस के अंदर इन्होंने स्वर्ण पदक जीता था, ठीक है। फिर अब्दुल खालिक और उस वक्त वहां पर जो है अयूब साहब, अयूब खान जो थे, उन्होंने सोचा कि ये तो यूं ही धुरपड़ में जीत गए होंगे, इन्हें पाकिस्तान बुलाया गया और पाकिस्तान के अंदर अब्दुल खालिक को जो इन्होंने धूल चटाई थी कि पाकिस्तान के ही अब्दुल आ, अयूब खान साहब ने इन्हें क्या कहा था? फ्लाइंग सिख कहा था। मिल्खा सिंह को क्या कहा था? फ्लाइंग सिख कहा था। और इन्होंने ही पहली बार उन्नीस सौ अट्ठावन कार्डिफ कॉमनवेल्थ गेम के अंदर जो है दो सौ मीटर और चार सौ मीटर के अंदर स्वर्ण पदक जीता था। तो सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? मिल्खा सिंह। केवलादेव घाना, केवलादेव घाना राष्ट्रीय उद्यान जो है वो भारत के, सॉरी राजस्थान के किस जिले के अंदर है? ठीक है, बहुत ही इजी प्रश्न पूछा गया है, टू द पॉइंट प्रश्न पूछा गया है। कोटा, बूंदी, भरतपुर या सीकर। तो देखिए केवलादेव घाना जिसे उन्नीस सौ बयासी में राष्ट्रीय पार्क घोषित किया गया था, ये भरतपुर के अंदर है और यह एक पक्षी विहार भी है, नेशनल पार्क है, पक्षी विहार भी है और रामसर नम भूमि क्षेत्र में भी शामिल है। रामसर नम भूमि क्षेत्र में भी शामिल है, रामसर नम भूमि क्षेत्र में भी शामिल है। ठीक है, रामसर नम भूमि क्षेत्र में भी शामिल है। तो सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? Right answer will be Bharatpur. Right answer will be Bharatpur. Atherosclerosis, atherosclerosis जो रोग है वो किससे जुड़ा हुआ है? ठीक है, एथेलो एथेरोस्क्लेरोसिस रोग जो है वो किससे जुड़ा हुआ है? नसों से, धमनियों से, मस्तिष्क से या पेट से? तो बिल्कुल बताइए, हाँ बिल्कुल बताइए कि यह किससे जुड़ा हुआ है? नसों यानी शिराओं से या धमनी से जुड़ा हुआ है, मस्तिष्क से जुड़ा हुआ है या फैट से, पेट से जुड़ा हुआ है? ठीक है, तो देखिए एथेरोस्क्लेरोसिस रोग जो है ये जुड़ा हुआ है धमनियों से। किससे जुड़ा हुआ है? धमनियों से जुड़ा हुआ है। किससे जुड़ा हो जाएगा? धमनियों से जुड़ा हुआ हो जाएगा। ठीक है, एग्जैक्टली धमनी के आंतरिक दीवारों पर, धमनी के आंतरिक दीवारों पर धीरे धीरे फैट जमा हो जाता है, वसा जमा हो जाती है, जिससे धमनी का वॉल्यूम जो है वो कम हो जाता है, रक्त को जाने का जो रास्ता है वो कम हो जाता है, जिससे वहां पर ब्लॉक जम जाता है। और जब ब्लॉक जम जाएगा, जब ब्लॉक जम जाएगा तो हृदयाघात भी हो सकता है। तो जो एथेरोस्क्लेरोसिस रोग जो है वो किससे जुड़ा हुआ है? धमनियों से जुड़ा हुआ है, आर्टरीज से जुड़ा हो, हो जाएगा। किससे जुड़ा हो जाएगा? आर्टरीज से जुड़ा हो जाएगा।
अम्ल जो खाना पचाने के लिए पेट में उत्पादित होता है, स्टमक के अंदर एक अम्ल होता है, कौन सा अम्ल पाया जाता है? तो देखिए पेट को आमाशय भी हम कह सकते हैं, पेट को आमाशय भी कह सकते हैं, और आमाशय में खाने को पचाने के लिए HCl पाया जाता है, ठीक है, जिसका पूरा नाम है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। HCl का पूरा नाम क्या है? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल है, ठीक है, ओके ना। हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है हमारे पेट के अंदर पाया जाता है, जो खाना पचाने के लिए, खाना पचाने के लिए काम आता है। तो यानी जब हम यहाँ पर देखें तो हमारे पेट के अंदर ही एक तरीके से हम तेजाब लेकर घूम रहे हैं, है ना भाई। तो बिल्कुल देखिए एसिटिक एसिड नहीं होगा, एसिटिक एसिड नहीं होगा, एसिटिक एसिड तो विटामिन सी है, ठीक है। हाइड्रोक्लोरिक, सल्फ्यूरिक एसिड तो H2SO4 होता है, सल्फ्यूरिक एसिड H2SO4 होता है जो अम्लों का राजा होता है। यहां पर सही उत्तर कौन सा हो जाएगा? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल हो जाएगा। उरोस्थि जो पाई जाती है, उरोस्थि स्टर्नम जो पाई जाती है वो शरीर के किस भाग से संबंधित है? ठीक है, शरीर के किस भाग से संबंधित है? ओके ना, उरोस्थि या स्टर्नम जो है वो शरीर के किस भाग से संबंधित है? तो देखिएगा स्टर्नम जब हम देखते हैं तो आगे जो ये यहां पर हमारी पसलियां, पसलियां जो जुड़ती है, पसलियां जो जुड़ती है पीछे तो वह मेरुदंड से जुड़ी होती है, पसलियां पीछे तो मेरुदंड से जुड़ी होती है, और आगे जो जुड़ी रहती है वो उरोस्थि से जुड़ी रहती है, स्टर्नम से जुड़ी रहती है। वो किससे जुड़ी रहती है? स्टर्नम से जुड़ी रहती है। और वह शरीर में कहां पाई जाएगी? जो थोरेक्स रीजन है, हमारा जो थोरेक्स रीजन है, छाती वाला रीजन है, उससे पाई जाएगी। तो बिल्कुल जो यहां पर आप उत्तर दे रहे हैं वो नहीं आया है, व्यूअर्स कम है इसलिए नहीं उत्तर देखने को मिल रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो छाती वाले रीजन के अंदर उरोस्थि पाई जाती है। तो बिल्कुल ये जो हमारी पसलियां, रिब्स, जो रिब्स जुड़ी रहती है, बिल्कुल Ayush Singh you are right, छाती वाले रीजन से जो है ये उरोस्थि होती है। बिल्कुल ये जो हमारे आगे जिससे पसलियां जुड़ी रहेगी वह उरोस्थि कहलाती है। गला घोटने से मृत्यु जब होती है, जब गला घोटने से मृत्यु होती है, गला घोटने से या फांसी लगने से भी दम ही घुटता है। फांसी जब लगाई जाती है तो यहां पर जब हम देख रहे हैं फांसी लगने से जब मृत्यु होती है तो शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है, ठीक है। तो देखिएगा जैसे ही एक छोटा सा यहाँ पर आप भाई यहाँ पर कहते हैं ना कि वो एग्जाम्पल तो नहीं देंगे, यहाँ पर डेमोन्स्ट्रेशन तो नहीं कराएंगे कि मैं मेरा गला घोटूं और आपको पता चले कैसे। तो एग्जैक्टली जब देखिए क्या होता है कि गला जब फांसी दी जाती है, ये जब गला घोटा जाता है, ठीक है, ये ऐसे गला घोटा गया तो देखिए बोलने में भी मेरे को थोड़ी सी दिक्कत आ रही है। तब क्या होता है, यहाँ पर एक ग्रंथि होती है, हायरॉइड ग्रंथि, हायरॉइड हड्डी होती है, हायरॉइड बोन होती है, यहाँ पर एक हायरॉइड बोन होती है और उसके ऊपर जब दबाव पड़ता है तो वह चटक कर टूट जाती है। उसके ऊपर जब दबाव पड़ता है तो वह चटक कर टूट जाती है, वो चटक कर टूट कर श्वास नली को ब्लॉक कर देती है, ट्रैकिया को ब्लॉक कर देती है। हायरॉइड बोन क्या करती है, ट्रैकिया विंड पाइप को क्या कर देती है, वह ब्लॉक कर देती है, जिसकी वजह से जो वायु है श्वास नली के जरिए फेफड़ों तक नहीं पहुंच पाती है। और यहां पर प्रभावित अंग कौन सा होगा, पहले श्वास नली और फिर धीरे धीरे जब शरीर के अंदर ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाएगी, वायु अंगों तक नहीं पहुंच पाएगी, तो व्यक्ति की मौत हो जाएगी। ऑक्सीजन ना मिलने के कारण व्यक्ति की मौत हो जाएगी। तो यहां पर जो सही उत्तर है वह कौन सा है, श्वास नली यहां पर सही उत्तर हो जाएगा। सही उत्तर कौन सा है, श्वास नली, विंड पाइप सही उत्तर होगा। बेईमानी से हुई मौत, बेईमानी से हुई मौत के संदेह में, बेईमानी से हुई मौत के संदेह में कब्र से एक मानव लाश को खोदने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? ठीक है, जैसे अगर संदेह हुआ कि बेईमानी से मौत हुई है तो कब्र में से जब मानव की लाश को वापस निकाला जाता है फॉरेंसिक जांच के लिए, तो उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता? अंत्येष्टि, शवलेपन, शवदाह या शवोत्खनन। तो इसे क्या कहा जाएगा? शवोत्खनन कहा जाएगा। इस प्रक्रिया को क्या कहा जाएगा? शवोत्खनन किया जाएगा। ठीक है ना, ओके। हम्म, इसे क्या कहा जाएगा? शवोत्खनन कहा जाएगा। तो ये कुछ जीके के सवाल थे जो ADJ 2021 के पेपर में आपको पूछे गए थे। तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आपने जो है बिल्कुल सही उत्तर दिया है, बिल्कुल इन प्रश्नों के सही उत्तर दिए हैं। हाँ बिल्कुल, ये प्रश्न थोड़ा सा आपके कानून से जुड़ा हुआ ही है, लॉ से जुड़ा हुआ ही क्वेश्चन है ये, ठीक है। सीआरपीसी के सेक्शन के अंदर ही 176 के अंतर्गत ये आता है, ठीक है। तो ये तो वही हो गया, लेकिन जीके के यहाँ पर बहुत सारे सवाल आपके सामने रखे गए। उम्मीद कर रहा हूं ये आपके लिए बहुत ही उपयोगी, बहुत उपयोगी रहे हैं, ठीक है, और आपने इसके ऊपर बहुत अच्छे अच्छे उत्तर दिए हैं। अगले पेपर के लिए भी हम जीके की बहुत अच्छी अच्छी तैयारी करते रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे। कई सारे प्रश्न मैं आपके लिए बीच में, आपकी तैयारी के संदर्भ में आपके बीच में लाता रहूँगा, आपको कई कई तथ्यों से अवगत कराता रहूँगा, तो मुलाकात होती रहेगी। वैसे पहले भी इस चैनल के ऊपर एक बार आप लोग बच्चों से कभी से सभी से मुलाकात हुई थी, और भी मुलाकात होती रहेगी, गाहे बिगाहे मिलते रहेंगे। तो ये जो आंसर थे वो बिल्कुल आपके सामने रखे गए। उम्मीद कर रहा हूँ आपके काफ़ी अच्छे मार्क्स बनेंगे। तो आपको उज्जवल भविष्य की शुभकामनाओं के साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ। उज्जवल भविष्य के सामने की कामनाओं के साथ आपसे विदा लेता हूँ। और विदा हमेशा मिलने के वादे के साथ में ली जाती है, तो मिलते रहेंगे। खुश रहिए, अपना और अपने परिवार का नाम रोशन करते रहिए। जय हिंद, जय भारत।